हेलो फ्रेंड्स, हम लोग बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत बाल विकास की अवस्थाएँ पढ़ रहे थे, जिसमें हमने बाल विकास की दो अवस्थाएँ, शैशवावस्था और बाल्यावस्था का अध्ययन कर लिया था। आज हम बाल विकास की तीसरी अवस्था, किशोरावस्था, Adolescence का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं सामान्य आयु वर्ग क्या है किशोरावस्था के लिए। तो सामान्य जो समय अवधि है, जो समय है, वो 12 से 13 वर्ष से लेकर 18 से 19 वर्ष, यानी कि 12 वर्ष का अंत और 13 वर्ष का आरंभ जो है किशोरावस्था का आरंभ। इसी तरह 18 वर्ष का अंत और 19 वर्ष का आरंभ जो है किशोरावस्था का अंत माना जाता है। आयु के आधार पर बाल विकास की अवस्थाओं का निर्धारण नहीं होता है, पहले भी हमने बात की। किसी भी बच्चे को आप बाल विकास की किस अवस्था में रखेंगे, इसका निर्धारण होता है उसमें पाए जाने वाले गुणों के आधार पर। सपोज अगर कोई बच्चा बाल बाल्यावस्था की आयु रखता है लेकिन वो गुण प्रदर्शित कर रहा है शैशवावस्था की, तो उसको हम शैशवावस्था में ही रखेंगे, ठीक है। अगर हम बात करें किशोरावस्था में सामान्य नाम की, तो अगर मेल है तो उसको तो हम किशोर कहेंगे, फीमेल है तो उसको हम कहेंगे किशोरी। अब किशोरावस्था के अन्य नाम जो कि महत्वपूर्ण है, तो सबसे पहला जो है स्वर्ण काल। किशोरावस्था को हम स्वर्ण काल भी कहते हैं, ठीक है, बसंत ऋतु भी कहते हैं। नेक्स्ट है उलझन की अवस्था। किशोरावस्था को उलझन की अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि किशोरावस्था में जो सामाजिक विकास है, ठीक है, जो सांवेगिक विकास है, मानसिक विकास है, वो बहुत ही तीव्र गति से होता है, इसीलिए किशोरावस्था को उलझन की अवस्था भी कहते हैं। इसके अलावा सांवेगिक परिवर्तन की अवस्था, दुखी अवस्था, अमूर्त चिंतन की अवस्था, ये जो है किशोरावस्था के अन्य नाम हैं, ठीक है। अमूर्त चिंतन की अवस्था, किशोरावस्था में जो किशोर और किशोरी होते हैं वो अमूर्त चिंतन शुरू कर देते हैं, यानी कि उनमें तर्क करने की क्षमता, चिंतन मनन करने की शक्ति आ जाती है। इसके अलावा जो हमने बाल्यावस्था में पढ़ा था, बाल्यावस्था में कोई भी बालक या बालिका मूर्त चिंतन करता था, तार्किक चिंतन करता था। इसके अलावा शैशवावस्था में जो चिंतन होता था वो अतार्किक चिंतन होता है। अब जो नेक्स्ट है अन्य नामों में परिपक्वता की ओर ले जाने वाली अवस्था, ठीक है। तो किशोरावस्था के बाद शुरू हो जाती है प्रौढ़ावस्था, यानी कि किशोरावस्था के बाद जो है किशोर है वो पुरुष बन जाता है, किशोरी है वो महिला बन जाती है, तो परिपक्वता की ओर ले जाने वाली अवस्था भी कहते हैं। किशोरावस्था के संदर्भ में प्रमुख कथन जो हैं ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला कथन है स्टेनली हॉल। स्टेनली हॉल ने किशोरावस्था के संदर्भ में कहा है कि किशोरावस्था प्रबल दबाव, तनाव, तूफान एवं संघर्ष की अवस्था है, ठीक है, क्योंकि किशोरावस्था में शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास बहुत ही तीव्र गति से होता है, इसीलिए किशोरावस्था को प्रबल तनाव, दबाव, तूफान एवं संघर्ष की अवस्था कहा है स्टेनली हॉल ने। नेक्स्ट है किलपैट्रिक महोदय। तो किलपैट्रिक महोदय ने कहा है कि किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल है, क्योंकि इस समय जो शारीरिक वृद्धि है वो बहुत ही तीव्र गति से होती है, सामाजिकरण होता है, ठीक है। तो आपके सामने किसी भी बात को लेकर बहुत सारे पर्सपेक्टिव उत्पन्न होते हैं। अब बात करते हैं किशोरावस्था की प्रमुख विशेषताओं की। तो सबसे पहली विशेषता है किशोरों में पुरुष तथा किशोरियों में महिला के गुण प्रदर्शित होने लगते हैं, ठीक है। जो किशोर होते हैं उनमें पुरुषों की तरह दाढ़ी मूछ आने लगती है और किशोरियां जो हैं उनमें महिलाओं के गुण प्रदर्शित होने लगते हैं। नेक्स्ट है लंबाई में तीव्र वृद्धि होती है। जो बाल्यावस्था है उसमें वृद्धि इतनी नहीं होती है, लेकिन किशोरावस्था में हमें एकदम अचानक वृद्धि देखने को मिलती है लंबाई में, ठीक है। किशोरावस्था में यौन ऊर्जा सक्रिय होती है। यौन ऊर्जा के संदर्भ में अगर हम बात करें बाल्यावस्था, तो बाल्यावस्था में यौन ऊर्जा निष्क्रिय रहती है, शैशवावस्था में सक्रिय रहती है और किशोरावस्था में भी यौन ऊर्जा सक्रिय रहती है, ठीक है। संवेगों की प्रबलता देखने को मिलती है, जिससे किशोर किशोरी असंभव लगने वाले कार्य भी कर जाते हैं। जो किशोर और किशोरी हैं, अगर उनको क्रोध आएगा तो बहुत ही तीव्र होगा, ठीक है। तो संवेगों में प्रबलता देखने को मिलती है, संवेग बहुत ही तीव्र होते हैं किशोरावस्था में। घनिष्ठ मित्रता देखने को मिलती है। किशोरावस्था में आपको जयवीरू वाली मित्रता देखने को मिलेगी, ठीक है, घनिष्ठ मित्र इस समय मिलते हैं। नेक्स्ट है विषमलिंगी आकर्षण देखने को मिलता है, यानी कि अगर एक किशोर जो है मित्र बनाना चाहेगा तो वो किशोरी को बनाना चाहेगा, एक लड़की मित्र बनाना चाहेगी तो वो एक लड़के को बनाना चाहेगी। लेकिन बाल्यावस्था में क्या होता है, मित्र बनाना जो समलैंगिक मित्रता होती है, ठीक है, और जो शैशवावस्था है उसमें मित्रता जैसा कोई टॉपिक नहीं होता है। नेक्स्ट है त्याग, बलिदान, परोपकार, सहयोग, मित्रता की भावना तीव्र होती है। तो किशोरावस्था में त्याग, बलिदान, परोपकार, सहयोग की मित्रता जो भावना होती है। इसके अलावा ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करता है कोई भी किशोर या किशोरी किशोरावस्था में। देखो जो शैशवावस्था है उसमें माता पिता कहते हैं बच्चे से कि बच्चा हाथ जो है ईश्वर के सामने हाथ जोड़ो, तो बच्चा हाथ तो जोड़ता है, उसे पता नहीं हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा आते आते बाल्यावस्था में वो हाथ तो जोड़ता है, उसे पता चल जाता है कि ईश्वर है, कुछ तो है, लेकिन वो ईश्वर को स्वीकार नहीं करता है। किशोरावस्था आने तक वो ईश्वर को स्वीकार करने लगता है कि हाँ ईश्वर कुछ है, ठीक है। इसके अलावा आदर्श मान्य, अगली विशेषता है कि आदर्श मान्य का गुण विकसित हो जाता है। जो किशोर और किशोरी होते हैं किसी भी महान शख्स को, ठीक है, अपना आदर्श मान लेते हैं और उसी के अनुसार अपने सारे कार्य करते हैं। अब बात करते हैं विकास के पक्षों की। किशोरावस्था में विकास के पक्ष, तो सबसे पहला विकास के पक्ष में शारीरिक विकास की बात करेंगे, ठीक है। तो शारीरिक विकास में लंबाई प्रारंभ में जो है, किशोरावस्था के प्रारंभ में लंबाई और अंत में लंबाई। किशोरावस्था के प्रारंभ में लंबाई बालकों की और बालिकाओं की, ठीक है। जो बालक उनको हम किशोर कहते हैं और बालिकाओं को जो है हम किशोरी कहते हैं। बालक बालिका तो बाल्यावस्था का टर्म है, ठीक है। तो एक किशोर की औसत लंबाई होती है 138.3 सेंटीमीटर, ये फिक्स नहीं है, ठीक है। और एक किशोरी की लंबाई होती है एक दशमलव दो सेंटीमीटर। लेकिन किशोरावस्था के अंत में एक किशोर की लंबाई होती है एक सौ इकसठ दशमलव आठ और एक किशोरी की लंबाई होती है एक सौ इक्यावन दशमलव छः। ध्यान रखने वाली बात यह है कि किशोरावस्था के प्रारंभ में लड़कियाँ बड़ी होती हैं, लेकिन किशोरावस्था के अंत में लड़के बड़े हो जाते हैं। केवल और केवल बाल्यावस्था ऐसी अवस्था है जिसमें लड़कियों की औसतन आयु लड़कों से ज़्यादा होती है। इसके अलावा शैशवावस्था में भी लड़कों की लड़कों की ज़्यादा होती थी, ठीक है। केवल और केवल बाल्यावस्था में लड़कियों की औसतन लंबाई ज़्यादा होती है। अब नेक्स्ट है हृदय की धड़कन। तो किशोरावस्था में जो हृदय की धड़कन होती है वो बहत्तर प्रति मिनट होती है, ठीक है। बहत्तर बार हृदय धड़कता है प्रति मिनट। इसके अलावा शैशवावस्था में हृदय की धड़कन होती है 140 और बाल्यावस्था में होती है 100 बार हृदय धड़कता है किसी भी बालक और बालिका का, ठीक है। शिशु का 140 बार धड़कता है। देखो हृदय की धड़कन कम क्यों होती है? क्योंकि इस समय जो है जो सिराएँ होती हैं उनका पूर्ण विकास नहीं होता, इसलिए हृदय ज़्यादा बार धड़कता है। लेकिन किशोरावस्था के आते आते तक पूर्ण विकास हो जाता है लगभग मांसपेशियों का, इसीलिए जो हृदय की धड़कन है वो कम हो जाती है। नेक्स्ट है हड्डियों की संख्या। तो किशोरावस्था में औसतन हड्डियों की संख्या होती है 206। इसके अलावा शैशवावस्था में हमने पढ़ा था कि औसतन हड्डियों की संख्या होती है 270 और बाल्यावस्था में होती है 350। किशोरावस्था में हो जाती है 206। पहले कम होती हैं, उसके बाद बढ़ती हैं, एक से दो हड्डी हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन इसके बाद पुनः क्या होता है, अस्थिकरण होता है, दो से एक हो जाती हैं। नेक्स्ट है दांत। तो किशोरावस्था में दांतों की औसतन संख्या होती है 27 से 28 दांत, जो कि स्थायी दांत होते हैं। बाल्यावस्था में कुछ दांत आपने देखे होंगे कि जो है अस्थायी भी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है थायराइड ग्रंथि विकसित हो जाती है। तो थायराइड ग्रंथि का काम क्या हो जा होता है कि किशोर होते हैं उनकी आवाज़ पुरुषों की तरह मोटी हो जाती है और जो किशोरियाँ होती हैं उनकी आवाज़ सुरीली हो जाती है, ठीक है। तो आवाज़ में भी परिवर्तन आ जाता है किशोरावस्था के बाद, किशोरावस्था में। नेक्स्ट है जनन अंगों का विकास हो जाता है, तो ये भी एक किशोरावस्था की विशेषता है, ठीक है। अब जो है मानसिक विकास की बात करें तो हमने बात की मानसिक विकास के संदर्भ में शैशवावस्था में मानसिक विकास 90% हो जाता है, ठीक है। अब 90% मानसिक विकास शैशवावस्था में ही हो गया, तो लगभग मानसिक विकास पूर्ण होता है, ठीक है, पूर्ण हो जाता है शैशवावस्था वो किशोरावस्था में। मानसिक विकास के संदर्भ में क्रो एंड क्रो ने कहा है कि 16 वर्ष में ही पूर्ण जो मानसिक विकास है पूर्ण हो जाता है। इसके अलावा वाटसन ने कहा है कि 18 वर्ष में मानसिक विकास पूर्ण हो जाता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि किशोरावस्था में मानसिक विकास पूर्ण हो जाता है।
नेक्स्ट है अमूर्त चिंतन। चिंतन मनन सोच विचार करने की शक्ति आ जाती है। तो मानसिक विकास के अंतर्गत हम कहते हैं कि अमूर्त चिंतन की शक्ति आ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है सांवेगिक विकास। तो सांवेगिक विकास में संवेग तो तीव्र होते हैं, ठीक है, संवेग तीव्र होते हैं, परंतु संवेगों पर नियंत्रण करने की क्षमता पाई जाती है। देखो संवेगों पर नियंत्रण करती है बुद्धि। हमें क्रोध आया, लेकिन अगर हमें बुद्धि है तो हम अपना क्रोध रोक सकते हैं, ठीक है। तो संवेगों पर नियंत्रण करती है बुद्धि, क्योंकि बुद्धि का विकास हो जाता है किशोरावस्था में। तो किशोर और किशोरी पर क्रोध उनको आएगा तो बहुत ही तीव्र होगा, लेकिन वो उसको रोक भी सकते हैं, ठीक है, ये उन पर निर्भर करता है। तो यहाँ पर हमने डिटेल में बात की किशोरावस्था की। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thanks for watching.